उत्तर पश्चिमी चीन के गांसू और किंघई प्रांतों में 6.2 तीव्रता के भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। जानकारी के अनुसार भूकंप के से मारे जानों, मारे जाने वाले लोगों का आंकड़ा 111 के पार पहुँच गया है। तेज भूकंप के झटकों की वजह से गांसू और किंघई प्रांत में करीब 200 से अधिक लोग मारे गए हैं। पड़ोसी प्रांत किंघई के हेंदोंग शहर में भी कई लोग मारे गए हैं और 124 लोग घायल बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि भूकंप के तेज झटकों की वजह से कई घर ढह गए हैं। इसके अलावा कई घरों को काफी नुकसान पहुँचा है। भूकंप के झटके महसूस करने के तुरंत बाद लोग डरकर घरों के बाहर निकल आए और सड़कों पर भागने लगे। चीन के गांसू और किंघई प्रांत में सोमवार को आए तेज भूकंप के झटकों के बाद बचाव कार्य मंगलवार सुबह तक चलता रहा। इस पूरी घटना को लेकर चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने भूकंप के संबंध में महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए हैं। राष्ट्रपति के निर्देश के अनुसार बड़े पैमाने पर खोज और बचाव कार्य समेत प्रभावित लोगों के उचित पुनर्वास और लोगों को सुरक्षित बचाने सबसे ज़्यादा जरूरी है।